शहजाद जी, आपसे शुरुआत कर रही हूं। अब कहा यह जा रहा है कि विपक्षी एकता से आप लोग इतना डर गए कि आपने पार्टियों में ही तोड़फोड़ मचा दी, ना बचेगी पार्टी ना होगी एकता।
देखिए, ऐसा है कि विपक्षी एकता का ये तथाकथित पुल जिसकी नींव में राहुल गांधी का नेतृत्व सुपर इम्पोज करने की बड़ी लोलुपता है, उसने तो पहले ही जल समाधि ले लिया था। ncp के प्रकरण से पहले क्या-क्या हुआ है मुझे एक सूची पढ़कर बताने दीजिए आपको। ncp के आने से पहले आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस पर हमला किया ऑर्डिनेंस को लेकर, कांग्रेस ने लेफ्ट पर हमला किया कि आप डिक्टेटर हो, हमें अरेस्ट करते हैं, कांग्रेस ने टीएमसी पर पंचायती चुनाव पर हमला कर दिया, कांग्रेस ने केसीआर को बीजेपी की बी टीम बोला था, अखिलेश यादव जाकर उनके साथ मिल गए। अखिलेश जी ने कहा 80 हराओ, हम ही लड़ेंगे उत्तर प्रदेश में और किसी के लिए जगह नहीं। एचएएम मतलब कि मांझी जी की पार्टी बिहार के गठबंधन को छोड़ आई, आरएलडी गई ही नहीं। तो बताइए इसमें हमारा क्या लेना देना है? ये विपक्षी एकता का पुल या उसका शिशु पैदा होने से पहले ही अगर गर्भपात हो जाता है तो उसमें हमारी क्या गलती है? ये इसलिए होता है, मैं आपको प्राची जी बता देता हूं क्योंकि हमारे साथ प्रदीप जी है। आप किसी भी गठबंधन को एनालाइज कीजिए, यूपीए का या एनडीए का, वाजपेयी जी या मोदी जी वाला, उसमें एक सेंट्रल लीडर होता है जो पैन नेशनल अपील रखता है। उनके समय पर सोनिया जी थे, वाजपेयी जी थे, आज मोदी जी है। या एक पार्टी होती है जिसकी पैन नेशनल प्रेजेंस होती है, उस समय पर कांग्रेस थी, आज बीजेपी है। एनडीए के समय, वन के समय पर बीजेपी थी वाजपेयी जी के जमाने में। आज ना कोई पैन नेशनल लीडर है इनके पास, राहुल जी को कोई स्वीकारता नहीं है, ना उनकी लीडरशिप की पार्टी बची है नेशनल लीडरशिप की। सभी लोग कांग्रेस को सब रीजनल पार्टी मानने लगे और कहने लगे बंगाल में मत आओ, केरल में मत आओ, पंजाब में मत आओ, दिल्ली में मत आओ। तो इसका मतलब ही कि उनकी जो पूरी अलायंस बनाने की प्रक्रिया है उसमें ना नेशनल लीडर है ना नेशनल फुटप्रिंट वाली पार्टी है, इसीलिए बन नहीं पा रहा है। और इसीलिए वो विपक्षी एकता का पुल, जैसे 1700 करोड़ का पुल ढह गया था, जल समाधि ले चुका था, वैसे जल समाधि ले रहा है। और एक आखिरी बात, हमने कौन सी पार्टी तोड़ी है भाई? आज तो संख्या भी दिख गई आपको, सिंबल भी उनके पास है, नेतृत्व एलओपी से लेकर वर्किंग प्रेसिडेंट, अभी तो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी उन्हीं के हैं, उनके चीफ विप है, उनके फाउंडिंग मेंबर है, उनके सदस्य है, उनका विधायक दल है, वो पूरा का पूरा पार्टी हमारे साथ आया है। तो हमने किसी को तोड़ा नहीं। तोड़ना वो होता है जो 78 में हुआ, जो शरद पवार जी ने किया था वसंत दादा पाटिल को हटाने के लिए। तोड़ना वो होता है जो उन्होंने 98 में किया था, बगावत करके ncp बनाई थी।
लेकिन शहजाद जी, जिसे आप नेशनल करप्शन पार्टी कहते थे, ना खाऊंगा ना खाने दूंगी, खाने दूंगा, ये आज supriya sule ने कहा।
हाँ।
आज तो आप उसी पार्टी को खाने पर तुल गए जो नेशनल करप्शन पार्टी थी।
अरे पार्टी को कुतर कुतर कर कौन कमजोर कर रहा था मुझे बताइए। ncp बनी किस नाम पर थी कि सोनिया गांधी का विदेशी नेतृत्व हमें स्वीकार नहीं, 98 में बनी थी पार्टी। 2004 में फिर भी वो चले गए कांग्रेस के साथ और ज्यादा पार्टी सीटें ncp की थी, तो क्यों नहीं मुख्यमंत्री बनाया? क्योंकि उस समय सत्ता मोह और पुत्री मोह ऐसा था कि काबिल व्यक्ति को नहीं बताना बनाता था। तो कौन पार्टी को कुतर रहा था इतने वर्षों से, ये तो जाहिर है। और मुझे एक बात बताइए, करप्शन की बात कर रही है, ये uddhav thackeray जी का बयान है। हमने क्यों कहा कि ncp करप्ट है? ये बात सही है। ये इसलिए कहा क्योंकि उद्धव जी ने कहा था, ये देखिए भ्रष्ट है शरद पवार, किसानों की जमीन कब्जा करते हैं, पर फिर उद्धव जी चले गए शरद पवार के साथ।
तो यदि उद्धव जी जिन्होंने इस पूरी बात को रखा था कि ncp भ्रष्ट है, वो खुद जाकर उनसे मिल गए, तो फिर हमें क्यों दोष देती हैं?
तो क्या नहीं नहीं शहजाद जी, तो क्या आप लोग, क्या आप लोग बिना जांच पड़ताल किए, बिना ये जाने कि भाई करप्शन है कि नहीं, आप भी ऐसे ही आरोप लगा देते हैं, बहती गंगा में हाथ धो लेते हैं?
एक सेकेंड, नहीं मैं आपको उनमें ना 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 बिल्कुल नहीं। मोदी जी का मॉडल कितना अलग है मैं आपको बताता हूं। यूपीए ने तो लालू और मुलायम के केस बंद करवाए थे। हम वो पार्टी है, प्रताप सरनाइक जो शिवसेना में थे, वो जब हमारी तरफ आए, उद्धव जी ने उनका टॉप्स का केस बंद करवाया। हमारी ईडी ने खड़े होकर कहा दिसंबर 2022 में नहीं ये केस चलेगा। तो हमारे यहां पर तो हम केस जारी रखते हैं चाहे कोई भी हो।
ठीक है,
ये अंतर है हम में और उनमें। और मैं इनसे, देखिए हमारे साथ संजय जी है, मुंबई के और महाराष्ट्र के, वो जानकार है। पूछे सबसे पहले, ये तो एक समय शिवसेना में थे संजय निरुपम जी, सबसे पहले शरद पवार को भ्रष्ट कहने का काम उद्धव जी ने किया था।
ठीक है, चलिए उनसे बात कर लेती हूं मैं।
तो बताइए कैसे मिल गए?
ठीक है, ठीक है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।